रेल्वे की भर्तियों में राजनिती होती थी कि गरीब लोगों की जमिन चीनका उन्हें रेल्वे में नोकरी का जासा दिया गए नमस्कार एक निउस 24 देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ दिव्या सिंग बता दें कि जुस तरीके से नितिश कुमार विपक्षी एकता को मजबूत करने में जुटे हुए है वही दूसरी तरफ लोग सबाद चुनाओ 2024 की तैयारी भी खोब तेजी से दिख रही है बता दें कि लगातार 2024 की चुनाओ को लेकर जो पार्टियां हैं वो अपने अपने अलाके का दौरा कर रही है या फिर यू कह दें कि मिटिंग पर मिटिंग करती नजर आ रही है लगतार कारेकरता नेताओं को ये समझाने की कोशिस कर रही है कि आप लोगों के बीच जाए सरकार की चुका में उसको गिनाने की कोशिस भी कीजिए लेकिन इन सब के बीच आपको बता दे कि राजस्थान भी पीएम नरेंद्र मोदी ने बंदे भारत एक्सप्रेस को हर जंडी दिखाई है और इसी दोरान पीएम नरेंद्र मोदी ने बिना नाम लिए नितिश कुमार पर जम कर निशाना साधा है सबसे पहले आप पीएम मोदी का ये बयान सुनिए साथियों हमारा देश का दुरुभागि रहा कि रेले में जैसी महत्वपुन व्यवस्ता जो सामान्य मानवी के जीवन का इतना बड़ा हिस्सा है उसे भी राजनीती का अखाड़ा बना दिया गया था आजादे के बाद भी भारत को एक बड़ा रेले में नेटवर्क मिला था लेकिन रेले में के आधुनी करण पर हमेशा राजनीतीक स्वार्थ हावी रहा राजनीतीक स्वार्थ को देखकर तबियत ताई किया जाता था कि कौन रेल मंत्री बनेगा कौन नहीं बनेगा पर चलेगी, राजनितिक स्वार्थ ने ही बजेट में ऐसी ऐसी ट्रेनों की गोशना करवाई जो कभी चली ही नहीं, हालत ये थी कि रेलिवे की भर्तियों में राजनिति होती थी, बड़े पैमाने पर ब्रस्टाचार होता था, हालत ये थी कि गरीब लोगों की जमिन चीन कर उन्हें रेलिवे में नोकरी का जासा दिया गया, देश में मौजूद हजारों मानव रहीत क्रॉसिंग को भी अपने ही हाल पर छोड़ दिया गया था, रेलिवे की सुरक्षा, रेलिवे की स्वच्चता, रेलिवे प्रेट्फॉर्म की स्वच्चता, सब कुछ नजरंदाज कर दिया गया था, इन सारी परिस्थितियों में बढ़लाव 2014 के बाद से आना शुरू हुआ है, जब देश के लोगों ने स्थीर सरकार बनवाई, जब देश के लोगों ने पूर्ण बहुमत वाली सरकार बनवाई, जब सरकार पर राजनेतिक सौधेबाजी का दबाव हटा, तो रेलवे ने भी चेन की सांस ली और नईू उचाई पाने के लिए दोड़ पड़ी, आज हर भारतवासी भारतियर रेल का काया कल्प होते देखकर गर्व से भरा हुआ, तो देखा आपने की साफ तोर पे पेम नरिंद्र मोदी ने लालो पिशाद यादो का नाम तो नहीं लिया है, लेकिन रेलवे का जुक्र जरूर किया है, रेलवे का जुक्र करते हुए, उन्होंने ये बताने की कोशिस की है कि रेलवे में भरती के नाम पे भी बहुत धादली होती थी, और राजनीती में जो है रेलवे को लेकर एक अखाडा बन गया था, जो की ठीक नहीं था, 2014 के करीब की अगर बात करें ते उस समय भी लोग ऐसे ऐसे बिल पास करवाते थे, जो कभी पूरा ही नहीं हुआ, तमाम तरह की बाते कहीं है, पिये मोदी ने अपने बयान में, हलाकि उन्होंने आरजेडी सुप्रेमों लालू परशाद यादों का अपने बयान में जुक्र नहीं किया है, लेकिन साफ तोर पे उन्होंने ये कहा है कि नौकरी का जासा देकर रेलवे में आने के लिए जमीन लेली गई गरीबों को सताया गया, इस तरीके की तमाम बाते उन्होंने कही है, अब कहा जारा है कि जो पीएम नरेंद्रमोदी है, उन्होंने आरजेडी सुप्रेमों लालू परशाद यादों का नाम तो नहीं लिया है, लेकिन जम कर उन पर निशाना साधा है जम कर अपनी भडास भी निकाली है मौका भी था दस्तूर भी था इसी बहाने जो पीम नरेंद्र मोदी है उन्हों ने अपनी बात भी रख दी इस वीडियो में फ़लाल करता ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रही एक न्यूस 24 क के साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लिए हमारे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लिए